भारत की अर्थव्यवस्था या फिर भारत का आर्थिक उत्पादन जिन प्रमुख आठ इंडस्ट्रीज़ पर डिपेंड करता है उनमें लगातार जो है गिरावट देखने को मिली है, उनके उत्पादन में जो है लगातार गिरावट देखने को मिली है। इसी से संबंधित चर्चा हम इस एडिटोरियल में करने वाले हैं। कोर्स कॉन्ट्रैक्शन, कॉन्ट्रैक्शन का मतलब है सिकुड़ाहट, कमी आना, संकुचन, और कोर का यहाँ पे मतलब है मूल। भाई ये जो मूल इंडस्ट्रीज़ है ना हमारी, आठ कुछ ऐसी इंडस्ट्रीज़ हैं जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान रखती है देश के औद्योगिक उत्पादन में, तो उन मूलभूत जो इंडस्ट्रीज़ है उनके उत्पादन में हमें कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिला है। उसी की चर्चा हम इस एडिटोरियल में करेंगे। टाइटल दिया गया है कोर्स कॉन्ट्रैक्शन। एज आउटपुट का मतलब है उत्पादन, as output and demand slow, कि भाई उत्पादन में कमी आई है और मांग में भी कमी आई है, demand slow. India must retain, retain का मतलब है बरकरार रखना, कि भारत को जो है बनाए रखना चाहिए किस चीज़ को, ट्विन फोकस, दोहरा फोकस, कि भारत को दोनों चीज़ों पर जो है ध्यान केंद्रित करने की ध्यान केंद्रित करने की ज़रूरत है। किन किन चीज़ों पर? ऑन the pandemic, pandemic का मतलब होता है वैश्विक महामारी, कोरोना वायरस के लिए कहा गया है, एंड इकोनॉमी और अर्थव्यवस्था। कुल मिला के भारत को दोनों चीज़ों पर जो है अपना ध्यान केंद्रित करना होगा, अर्थव्यवस्था पर भी और कोरोना वायरस पर भी। तो यही मतलब हुआ इस लाइन का कि जैसा कि हम देखते हैं कि उत्पादन में और मांग में कमी आई है, इसलिए भारत को इस बात की ज़रूरत है कि भारत दोहरा फोकस बनाए रखे, पेंडेमिक पर भी और इकोनॉमी पर भी। आगे देखते हैं। Output in the eight core industries suffered, suffered का मतलब है झेलना। आउटपुट की जो उत्पादन है, आठ जो कोर मूलभूत जो आठ इंडस्ट्रीज हैं भारत की, जिन पर कि भारत का आर्थिक उत्पादन निर्भर है, सफर्ड उन्होंने झेला क्या, एन ओवरऑल कॉन्ट्रैक्शन। टोटल अगर हम बात करें, ओवरऑल अगर हम बात करें तो इन पूरी की पूरी ये जो आठ इंडस्ट्रीज़ हैं इनमें हमें संकुचन देखने को मिला, इनमें कमी देखने को मिली। For a third straight month, लगातार तीसरे महीने, पहले महीने, दूसरे महीने, तीसरे महीने, लगातार तीसरे महीने लगातार जो है इन आठों क्षेत्रों में गिरावट दर्ज की गई। इन मई, तो मार्च, अप्रैल, मई, इस तीसरे मंथ में लगातार जो इनमें गिरावट बनी रही। श्रिंकिंग, कितनी गिरावट देखने को मिली? श्रिंकिंग तेईस पॉइंट चार परसेंट है ना, लगभग तेईस परसेंट की गिरावट हमें देखने को मिली। As the pandemic induced lockdown, pandemic induced, induced का मतलब होता है प्रेरित करना, उत्तेजित करना, कि भाई ये जो लॉकडाउन था, लॉकडाउन हमने लगाया, क्यों लगाया लॉकडाउन, क्या थी लॉकडाउन लगाने की प्रेरणा? वैश्विक महामारी कोरोना वायरस ने जिस लॉकडाउन को प्रेरित किया, इसलिए कहा गया है pandemic induced lockdown. As the pandemic induced lockdown kept large parts of the economy shuttered, कि भाई कोरोना वायरस के चलते जो लॉकडाउन हमने लगाया, जिसके चक, जिसके चलते क्या हुआ, large parts of the country, देश के जो ज़्यादातर हिस्से हैं, बड़े बड़े जो ज़्यादातर हिस्से देश के हैं, वे बंद बने रहे, shuttered. The commerce ministry's provisional figures show shrinking twenty three point four percent. तो the commerce ministry कि भाई ये जो हमारा एक तरीके से आप कह सकते हो कि व्यापार या जो वाणिज्य मंत्रालय है, उसके जो अनंतिम आंकड़े हैं ना, जो टेम्परेरी आंकड़े हैं, प्रोविजनल फिगर्स हैं, वो तो कम से कम ऐसा ही दिखाते हैं। तो यही मतलब हुआ इसका यहाँ से यहाँ तक का कि भाई क्या हमें देखने को मिला, लगातार तीसरे महीने जो ये प्रमुख आठ हमारे औद्योगिक क्षेत्र हैं, इन क्षेत्रों में गिरावट देखने को मिली है ना। कितनी गिरावट देखने को मिली ओवरऑल अगर हम बात करें तो तेईस पॉइंट चार परसेंट की गिरावट देखने को मिली। क्यों? क्योंकि ये जो हमने लॉकडाउन लगाया था, और लॉकडाउन क्यों लगाया था, कोरोना वायरस ने इस लॉकडाउन को प्रेरित किया था, इसके चलते देश के ज़्यादातर हिस्से जो है वे बंद बने रहे। तो अभी जो आंकड़े जारी किए गए हैं ना कॉमर्स मिनिस्ट्री के द्वारा, तो वे आंकड़े यही दर्शाते हैं कि इन आठों क्षेत्रों में लगातार जो है गिरावट बनी रही। ऑफ the eight, इन आठों क्षेत्रों की अगर हम बात करें, ऑल बट वन, अब देखो क्या लिखा हुआ है, ऑल बट वन, यानी कि आठों की आठों क्षेत्रों में एक क्षेत्र को छोड़ दो, सिर्फ एक क्षेत्र में जो है कुछ हम कह सकते हैं कि प्रोग्रेस देखने को मिली है, अन्यथा सात जो क्षेत्र हैं, आठ में से सात क्षेत्रों में गिरावट हमें देखने को मिली है। All but one posted declines in production, है ना, पोस्टेड डिक्लाइन है ना, क्या पोस्ट किया इन्होंने, क्या दिखाया, डिक्लाइन, कमी दिखाई, इन प्रोडक्शन का मतलब है निर्माण में, compared with a year earlier, कि यदि हम इस साल के आंकड़ों को लें और पिछले साल के आंकड़ों को लें और इनमें अगर हम तुलना करें तो हम क्या देखते हैं कि आठ में से सात जो सेक्टर्स हैं उनमें हमें लगातार कमी देखने को मिली। अब देखते हैं, with six sectors witnessing double digit drop. अब देखो आठ में से सात क्षेत्रों में कमी आई है, आठ में से सात क्षेत्रों के उत्पादन में कमी आई है, लेकिन आठ में से जो छह क्षेत्र है ना, सिक्स सेक्टर्स, उनमें डबल डिजिट में कमी देखने को मिली हमें। ऐसा भी नहीं कि तीन परसेंट या चार परसेंट या आठ परसेंट कमी आई हो, डबल डिजिट में कमी आई है। अब देखते हैं एडिटोरियल क्या बात करता है, आगे देखते हैं। Steel and cement were the worst hit, सबसे बुरी मार पड़ी इनमें, वर्स्ट का मतलब बहुत ही बुरी मार पड़ी है इन पे। Steel and cement were the worst hit, slumping का मतलब है कमी आना, गिरावट आना, forty eight point four percent and twenty two point two percent respectively. Respectively का मतलब है तुलनात्मक रूप से कि भाई स्टील में कमी देखने को मिली है अड़तालीस परसेंट की। कुल मिला के ऐसा कह सकते हैं कि एक तरीके से ये जो स्टील का उत्पादन है ना, लगभग ये मानो आप पचास परसेंट की कमी आई है स्टील के उत्पादन में। सीमेंट के उत्पादन में हमें कमी देखने को मिली कितनी, बाईस परसेंट की।
As construction activity and infrastructure project, अब स्टील और सीमेंट में इतनी ज़बरदस्त कमी कमी या फिर इतनी ज़बरदस्त गिरावट क्यों देखने को मिली हमें, क्यों? एज कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी, कि भाई जो निर्माण से संबंधित जो गतिविधियां हैं या फिर जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट हैं, क्या होते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट? जैसे कि पुल का निर्माण करना है, सड़क का निर्माण करना है, ये जो आधारभूत बुनियादी ढांचे का जो निर्माण होता है ना, इससे संबंधित जो भी प्रोजेक्ट्स हैं रिमेंड बने रहे, मोस्टली स्टॉल। स्टॉल का मतलब क्या होता है? ठप पड़ जाना, रुक जाना। तो यही इसका मतलब ये हुआ कि भाई जो भी निर्माण से संबंधित गतिविधियां हैं या फिर जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है, सारे के सारे प्रोजेक्ट ठप्प पड़े रहे, बंद बने रहे। तो इनके चलते स्टील और ये जो सीमेंट क्षेत्र है इनमें जो है ज़बरदस्त गिरावट हमें देखने को मिली। तो गिरावट तो हर क्षेत्र में ही हमें देखने को मिली। आगे देखते हैं रिफाइनरी प्रोडक्ट, कि भाई ये जो तेल शोधन से संबंधित जो प्रोडक्ट होते हैं ना, रिफाइनरी प्रोडक्ट्स होते हैं, with the largest weight in the index contributing twenty eight percent. अब एडिटोरियल क्या कहना चाहता है कि विथ the largest weight, इनका मतलब जो वजन है ना बहुत ज़्यादा है, एक बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं ये जो रिफाइनरी प्रोडक्ट्स हैं, विथ the largest weight, इनका वजन जो है सबसे ज़्यादा है। कुल मिला के इनका मतलब ये बहुत ही ज़्यादा अपना अहम भूमिका निभाते हैं इन the index, सूची में, कंट्रीब्यूटिंग ट्वेंटी एट परसेंट, कि भाई रिफाइनरी प्रोडक्ट्स जो होता है इनका योगदान कितना होता है। अगर ये जो हमारी पूरी की पूरी ये जो आठ इंडस्ट्रीज़ है ना, इनमें ये जो रिफाइनरी प्रोडक्ट्स होते हैं इनका योगदान होता है ट्वेंटी एट परसेंट। अब ये जो रिफाइनरी प्रोडक्ट्स हैं इनमें हमें गिरावट देखने को मिली, इनमें हमें कमी देखने को मिली, कितनी? Twenty one point three percent की रिफाइनरी प्रोडक्ट्स जो हैं इस क्षेत्र में कितनी गिरावट दर्ज की गई? Twenty one point three percent की। एज क्यों? The curves, curves का मतलब है यहाँ पे रोक, on vehicular movement stymied, stymie, stymie से बना हुआ है stymied, stymied demand for automobile fuels. क्या मतलब होता है स्टाइमी का? स्टाइमी का मतलब होता है रोकना, है ना, किसी चीज को घटित होने से रोकना। तो क्यों जो है रिफाइनरी प्रोडक्ट्स है इसमें इक्कीस पॉइंट तीन परसेंट की हमें कमी देखने को मिली? वो इसलिए देखने को मिली क्योंकि जो भी वाहनों से संबंधित जो भी वाहन थे इनका जो मूवमेंट था ना उस पर हमने रोक लगाई हुई थी, है ना। तो इसके चलते क्या हुआ, एक तरीके से आप कह सकते हो कि stymied demand for automobile fuels. तो ये जो भी हमारे ऑटोमोबाइल है, यानी कि जो भी हमारे मोटर मोटर गाड़ियाँ जो भी हैं, इनमें जो इनका जो तेल है इसमें भी ज़बरदस्त रूप से गिरावट जो है देखने को मिली हमें, इसमें भी जो है गिरावट देखने को मिली है ना, गिरावट कमी कमी देखने को मिली है ना।
And crude oil and natural natural gas, और अगर हम बात करें कच्चे तेल की या फिर नेचुरल गैस की, कंटिन्यूड there slide, इनमें भी जो है स्लाइड का मतलब है कमी आना है ना लगातार। Continued their slide adding to the problems dogging India's hydrocarbon exploration and production industry. तो कच्चे तेल है या फिर जो नेचुरल गैस है, कंटिन्यूड there slide, इनमें भी जो है लगातार गिरावट देखने को मिली। Adding to the problems dogging, क्या मतलब इस होता है इस डॉग का? डॉग का मतलब होता है परेशानी पैदा करना, है ना। तो ये जो कच्चा तेल है और नेचुरल गैस है, इसमें जो गिरावट आई, इसने क्या किया? परेशानी पैदा की। क्या परेशानी पैदा की? इंडियाज हाइड्रोकार्बन एक्सप्लोरेशन। हाइड्रोकार्बन से यहाँ पे मतलब है ये जो हम कच्चे तेल की खोज करते हैं ना, एक्सप्लोरेशन का मतलब है अन्वेषण करना, खोज करना। तो एक तरीके से जब चारों तरफ आर्थिक गतिविधियां बंद रही तो ये जो तेल की खोज की जाती है, क्षेत्र तलाशे जाते हैं कि भाई कहाँ तेल मिल सकता है, कहाँ नहीं, कहाँ नहीं मिल सकता है, तो ये भी जो है सारी खोज बंद रही। एंड प्रोडक्शन इंडस्ट्री, इसके अलावा ये जो तेल का उत्पादन किया जाता है, इसका जो प्रोडक्शन किया जाता है, ये इंडस्ट्री भी जो एक तरीके से बंद रही है ना। तो ये ध्यान में रखना है ना, तो इसको अच्छी तरह से देखना है ना। एक नया शब्द है डॉग, डॉग का मतलब होता है परेशानी पैदा करना। आगे देखते हैं, coal production also fell for a second straight month, कि ये जो कोयले का उत्पादन है ऑल्सो फेल, इसमें भी जो है कमी आई, इसमें भी जो है गिरावट देखने को मिली। For a second straight month, लगातार दूसरे महीने इसमें भी जो है गिरावट देखने को मिली हमें। डिक्लाइनिंग फोर्टीन परसेंट, कितनी कमी देखने को मिली? चौदह परसेंट की। एज क्यों? The lack of demand for electricity from the nation's factories depressed power production. अब देखो कि ये जो कोयला का जो कोयला है ना, इसका प्रयोग किया जाता है, एक तरीके से आप कह सकते हो कि इलेक्ट्रिसिटी के क्षेत्र में इसका काफ़ी ज़्यादा प्रयोग किया जाता है। लेकिन जब सारी चीज़ें ही बंद रही तो कोयले में भी कमी आई। As the lack of demand, lack of demand, मांग की कमी हमें देखने को मिली किसमें? इलेक्ट्रिसिटी में। फ्रॉम the Nations factories, कि भाई नेशंस की, देश की जितनी भी हमारी फैक्ट्रीज हैं उनमें हमें क्या देखने को मिला? पावर की कमी देखने को मिली है ना, पावर की जो डिमांड होती है उसमें कमी देखने को मिली, तो ऑटोमेटिकली ये जो कोयला है उसकी डिमांड में कमी आई। डिप्रेस, यहाँ पे डिप्रेस्ड का मतलब है कमी आना है ना, कम कर देना किसी चीज़ को। From the nation's factories depressed power production, कि भाई ये जो एक तरीके से ऊर्जा का जो उत्पादन किया जाता है विभिन्न फैक्ट्रीज के द्वारा, उसमें भी जो है कमी देखने को मिली, तो जो है इलेक्ट्रिसिटी में कमी देखने को मिली, तो जो है कोयले में कमी देखने को मिली। एज वेल एज साथ ही साथ the need for the key thermal plant fuel, इसके अलावा जो भी भारत में बड़े बड़े थर्मल प्लांट हैं उनको जो ईंधन की ज़रूरत पड़ती है ना, उस ईंधन की ज़रूरत में भी जो है हमें कमी देखने को मिली। तो ओवरऑल आप कह सकते हो कि कोयला का जो प्रोडक्शन है उसमें भी हमें कमी देखने को मिली।
आउटपुट उत्पादन of electricity fell fifteen point six percent, कि भाई ये जो इलेक्ट्रिसिटी का जो उत्पादन किया जाता है देश में उसमें कितनी कमी देखने को मिली, पंद्रह पॉइंट छः प्रतिशत की। ए स्लाइट, स्लाइट का मतलब है हल्का सा, a slight improvement from April twenty three percent slump. अब देखो ये जो इलेक्ट्रिसिटी है ना, इलेक्ट्रिसिटी में भी लगातार कमी देखने को मिल रही है, लेकिन अप्रैल में कमी देखने को मिली थी इलेक्ट्रिसिटी में तेईस परसेंट की, और अप्रैल के बाद में मई मंथ में हमें कमी देखने को मिली पंद्रह पंद्रह प्रतिशत की। तो आप एक कह सकते हो कि थोड़ी सी बढ़ोतरी हुई है, हालांकि कमी तो है, लेकिन अप्रैल मंथ में कितनी कमी थी, तेईस प्रतिशत की कमी थी इलेक्ट्रिसिटी के उत्पादन में, अप्रैल मंथ में कमी थी तेईस प्रतिशत की, और मई मंथ में इलेक्ट्रिसिटी उत्पादन हमें देखने को मिला पंद्रह पंद्रह प्रतिशत की कमी देखने को मिली है ना। एडेड बाय the, अब ये देखो क्यों हुआ ऐसा कि अप्रैल में इलेक्ट्रिसिटी के क्षेत्र में जो है तेईस प्रतिशत कमी देखने को मिली और मई मंथ में जो है थोड़ा सा बढ़ गया, लेकिन पंद्रह प्रतिशत की कमी रही। एड, एड का मतलब होता है सपोर्ट करना किसी चीज़ को, है ना, एड का मतलब होता है सपोर्ट करना, सहारा देना। Aided by the partial easing of restrictions, partial का मतलब है आंशिक रूप से, ईज, ईज का क्या मतलब होता है, ईज का मतलब होता है रिलैक्स करना किसी चीज़ को, राहत देना, ऑफ रेस्ट्रिक्शंस, कि भाई क्या हुआ अप्रैल के मंथ में हमने क्या किया, लॉकडाउन में थोड़ी सी राहत प्रदान की है ना, आंशिक रूप से थोड़ी सी राहत प्रदान की। एंड पीक समर, पीक का मतलब क्या होता है, बिल्कुल चोटी पर, बिल्कुल शीर्ष, एकदम जो उच्च लेवल पे हो ना, कोई भी हाईएस्ट पॉइंट पे जब कोई चीज़ होती है तब हम बोलते हैं कि भाई ये पीक लेवल पे है। पीक समर कंजप्शन, तो भाई अभी गर्मियों का माहौल है और गर्मी में भी खासकर बिल्कुल एकदम एकदम गर्मी जो है ना, बिल्कुल एकदम शीर्ष माहौल पे है गर्मी, तो एक तो गर्म ज़्यादा गर्मी के चलते और दूसरा लॉकडाउन में थोड़ी छूट दी गई, इन दो बातों के चलते आप कह सकते हो कि इलेक्ट्रिसिटी का उपभोग थोड़ा सा बढ़ गया है ना। तो जब अप्रैल में जहां तेईस प्रतिशत की कमी देखने को मिली थी इलेक्ट्रिसिटी उत्पादन में, वहीं मई मंथ में हमें इलेक्ट्रिसिटी उत्पादन में देखने को मिली पंद्रह पॉइंट छः प्रतिशत की कमी। बाय हाउस होल्ड का मतलब ये जो घर होते हैं ना, इनके द्वारा जो है कंजम्पशन का मतलब है उपभोग, कि भाई गर्मियों के माहौल में घरों में जो है एक तरीके से आप कह सकते हो कि इलेक्ट्रिसिटी का उपभोग थोड़ा सा बढ़ गया, लेकिन फिर भी ओवरऑल इलेक्ट्रिसिटी का जो प्रोडक्शन है उसमें गिरावट ही बनी रही। The only silver lining, silver lining का क्या मतलब है यहाँ पे, सिल्वर लाइनिंग का यहाँ पे मतलब है कि भाई आशा की किरण है ना। The only silver lining came from fertiliser industry, कि भाई जो हमारा उर्वरक उद्योग है, इस उर्वरक उद्योग में हमें आशा की किरण देखने को मिली। क्यों? क्योंकि आठ मुख्य जो हमारे उद्योग हैं उनमें से सिर्फ उर्वरक इंडस्ट्री ऐसी है जिसने कि थोड़ा सा उछाल प्रदर्शित किया, जिसमें कि हमें सुधार देखने को मिला। As production rose seven point five percent, क्यों? क्योंकि इस फर्टिलाइजर इंडस्ट्रीज में जो प्रोडक्शन है, जो उत्पादन है, उसमें साढ़े सात प्रतिशत की हमें एक तरीके से वृद्धि देखने को मिली। रिवर्स, रिवर्स का मतलब होता है पलट देना, रिवर्सिंग the slump का मतलब है कमी, सीन इन the preceding का मतलब है पूर्व, Preceding two months, कि पहले के जो दो मंथ थे ना, यानी कि मार्च और अप्रैल, प्रीसीडिंग टू मंथ्स का मतलब है पहले वाले दो महीने जो थे, यानी कि मार्च और अप्रैल, इन दोनों महीनों में उर्वरक इंडस्ट्रीज में लगातार हमें गिरावट देखने को मिल मिल रही थी। वहीं मई मंथ में उर्वरक इंडस्ट्रीज में हमें क्या देखने को मिला, एक तरीके से आप कह सकते हो कि हमें सुधार देखने को मिला। कितना सुधार? साढ़े सात प्रतिशत का, है ना। एंड सिग्नलिंग रोबस्ट एक्टिविटी, और इस उर्वरक इंडस्ट्रीज ने संकेत दिए किस चीज़ के, रोबस्ट एक्टिविटी। रोबस्ट का मतलब होता है बिल्कुल मजबूत, बिल्कुल दमदार। रोबस्ट एक्टिविटी का मतलब है बहुत ही ज़बरदस्त एक्टिविटी, है ना, इन the agriculture sector, कि भाई जो हमारा कृषि क्षेत्र है, इस कृषि क्षेत्र में दमदार तरीकों से, एक तरीके से आप कह सकते हो दमदार गतिविधियों के संकेत देते हुए उर्वरक इंडस्ट्रीज में हमें जो है उछाल देखने को मिला। At the start of the kharif season. और ये क्यों देखने को मिला? क्योंकि भारत में खरीफ सीजन की जो है शुरुआत हो चुकी है, कि भाई किसान जो है बिल्कुल तैयार है अपनी फसल की बुवाई के लिए, मानसून बिल्कुल आने को तैयार है। तो इस चीज़ को देखते हुए हमें क्या देखने को मिला कि ये जो उर्वरक इंडस्ट्री है, फर्टिलाइजर इंडस्ट्री है, इसमें जो है थोड़ा सा सुधार हमें देखने को मिला। The finance ministry had on June twenty three cite cited cited का मतलब होता है हवाला देना, है ना, किसी बात का उद्धरण देना। तो जो हमारी फाइनेंस मिनिस्ट्री है, वित्त मंत्रालय है, इसने तेईस जून को एक हवाला दिया था, एक बात कही थी। क्या कहा था उसने? A near doubling in fertilizer sales in May. तो क्या कहा था फाइनेंस मिनिस्ट्री ने तेईस जून को? कहा था near doubling in fertilizer sales in May, कि भाई मई मंथ जो है ना, जो मई जो मई का महीना है, उसमें फर्टिलाइजर का जो सेल्स है, फर्टिलाइजर की जो बिक्री है वो डबल हो गई लगभग। As indicative of of early green shoots of economic revival. Revival का मतलब क्या होता है? पुनरुज्जीवन, कि एकदम हमारी जो अर्थव्यवस्था है ना, जो बिल्कुल एकदम मरी हुई हालत में है, बिल्कुल एकदम ठप पड़ गई है, तो उसके उसको पुनर्जीवन है ना, economic revival, early green shoots. तो फर्टिलाइजर इंडस्ट्रीज़ में ये जो आप कह सकते हो कि एक तरीके से फर्टिलाइजर इंडस्ट्रीज़ का जो आउटपुट है, जो उसका उत्पादन है, उसमें जो बढ़ोतरी हमें देखने को मिली, इस बढ़ोतरी के संबंध में फाइनेंस मिनिस्ट्री ने कहा कि यह संकेत है किस चीज़ का, फाइनेंस कि ये जो फर्टिलाइजर इंडस्ट्री है इसमें जो प्रोडक्शन में बढ़ोतरी हमें देखने को मिली है, संकेत है किस चीज़ का, early green shoots. Green shoot का मतलब है कि भाई एक तरीके से ये जो हमारे किसान है ना, इनकी जो फसल है उसके लिए कहा गया है ग्रीन शूट। शूट्स का मतलब क्या होता है? किसी पर निशाना लगाना, कि एक तरीके से हमारी जो अर्थव्यवस्था है ना, उसने पुनरुज्जीवन लेना प्रारंभ कर दिया है और हमारी अर्थव्यवस्था पुनरुज्जीवन प्राप्त करेगी किसके माध्यम से, कि ये जो हमारे किसान की जो फसल होगी ना, इसके माध्यम से। तो ये जो है एक तरीके से संकेतात्मक रूप से ये बात कही गई है। आगे देखते हैं।
A promising and early start to this year's monsoon. A promising क्या मतलब होता है? प्रॉमिसिंग का मतलब एक अच्छा वादा करने वाला है ना। A promising and early start, early start का मतलब है कि भाई शुरुआत हो चुकी है, जिसकी जल्द शुरुआत हो चुकी है। इस साल का मानसून जो है वह काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से ऐसा लगता है कि मतलब काफ़ी प्रॉमिसिंग है कि भाई काफ़ी अच्छा रहेगा और इसकी शुरुआत भी जल्द हो चुकी है। बोर्ड्स वेल, बोर्ड का मतलब क्या होता है? बोर्ड का मतलब होता है भविष्य के बारे में सूचना देना, भविष्य के बारे में संकेत देना। Bodes well for the crucial, crucial का मतलब है महत्वपूर्ण, निर्णायक, फार्म फार्म महत्वपूर्ण, crucial farm income dependent rural economy, कि भाई ये जो हमारी ग्रामीण अर्थव्यवस्था है, जो हमारी ग्रामीण अर्थव्यवस्था है वो किस बात पर निर्भर करती है? किसानों की इनकम पर निर्भर करती है। हमारी ग्रामीण अर्थव्यवस्था जो कि किसानों की इनकम पर निर्भर करती है और बहुत ही अहम रोल प्ले प्ले कर प्ले प्ले करती है, बहुत ही निर्णायक क्षेत्र है ये। हमारी जो ग्रामीण अर्थव्यवस्था है बहुत ही निर्णायक क्षेत्र है। तो इस संबंध में इस साल का जो मानसून है वह अच्छे संकेत देता है। कुल मिला के इस वर्ष का जो मानसून है वह ग्रामीण अर्थव्यवस्था के बारे में बोर्ड्स वेल अच्छे संकेत देता है। The above average quantity and improved spatial distribution. Spatial का मतलब क्या होता है? स्पेशियल का मतलब होता है स्थान से संबंधित। Spatial distribution of rainfall in June. तो क्या इस संकेत हमें नजर नजर आते हैं? ऐसा लगता है मतलब कि the above average quantity and improved spatial distribution of rainfall in June, कि भाई जून में जो भी बरसात हमें देखने को मिली है ना, तो वह जो बरसात है वह अबव एवरेज रही है। इसके अलावा इम्प्रूव्ड स्पेशियल डिस्ट्रीब्यूशन कि मतलब विभिन्न जो क्षेत्र होते हैं उन विभिन्न क्षेत्रों में वर्षा का जो स्तर रहा है ना वो बिल्कुल बराबर बराबर सा रहा है, यानी कि हर क्षेत्र को जो है वर्षा मिली है और अबव एवरेज से ज़्यादा वर्षा प्राप्त हुई है। Have spurred, तो इन सब बातों ने इस पर क्या मतलब होता है स्पर्ड का? इसका मतलब होता है प्रेरित करना, प्रोत्साहित करना। Have spurred a sharp jump in kharif sowing. तो ये जो एक तरीके से मानसून हमें देखने को मिला है ना, जून में ही मानसून की शुरुआत हो गई और प्रत्येक क्षेत्रों में जो है समान डिस्ट्रीब्यूशन हमें मानसून का देखने को मिला। वर्षा की बरसात की जो क्वालिटी क्वांटिटी है, मात्रा है, वह भी जो है अबव एवरेज रही। तो इन सबको देखते हुए किसान प्रेरित हुआ खरीफ की बुआई करने के लिए, है ना। सोइंग का मतलब है यहाँ पे बुआई करना। शार्प जंप का मतलब है बहुत ही ज़बरदस्त जो है हमें तेज़ी देखने को मिली है। खरीफ की जो फसल की जो बुआई की जाती है ना, उस बुआई में जो है ज़बरदस्त उछाल हमें देखने को मिला। With the area sown, sown का मतलब है बोया गया। With the area sown as on June twenty six, June छब्बीस जून की अगर हम बात करें तो कितने क्षेत्र में जो है बुआई कर दी गई है? तीन सौ पंद्रह पॉइंट छह लाख हेक्टेयर्स में जो है बुआई कर दी गई है। मोर देन डबलिंग, मतलब ये मतलब डबल है compared with a year earlier. Year earlier का मतलब है कि जस्ट एक साल पहले का जो साल है अगर उससे हम कंपेयर करें तो लगभग दोगुनी बुवाई हो चुकी है। छब्बीस जून तक की अगर हम बात करें तो पिछले साल जो बुवाई की गई थी उसकी तुलना में इस साल दोगुनी बुवाई किसान कर चुके हैं। With the pandemic and the lockdown having sent lakhs of people back to their rural homes. अब देखो विथ the pandemic कि इस कोरोना वायरस ने, पेंडेमिक का मतलब वैश्विक महामारी, एंड the lockdown और इस लॉकडाउन के चलते, हैविंग सेंट इसने वापस भेज दिया है लाख्स ऑफ पीपल, कि लाखों की संख्या में जो लोग जॉब कर रहे थे शहरों में, जॉब्स इन the cities, वे वापस अपने गांव में चले गए। किसके कारण? लॉकडाउन के और कोरोना वायरस के चलते। लैक्स ऑफ पीपल बैक वापस आ गए to their rural homes. Rural homes का मतलब है कि अपने ग्रामीण गृहों में वापस आ गए, कि भाई जो लाखों लोग शहरों में जॉब कर रहे थे वे पेंडेमिक के चलते और लॉकडाउन के चलते वापस अपने गांव में, अपने घरों में जो है लौट आए हैं या फिर ग्रामीण क्षेत्रों में वापस आ गए हैं। उसके चलते क्या हुआ है, ए स्ट्रॉन्ग अपटिक, अपटिक का मतलब होता है उछाल, a strong uptick in economic activity across the hinterland. Hinterland का मतलब होता है आंतरिक इलाके, कि भाई जो देश के आंतरिक इलाके होते हैं या फिर जो ग्रामीण क्षेत्र होते हैं ना, देश के अंदरूनी क्षेत्र होते हैं, उनको कहा जाता है hinterland. A strong uptick in economic activity across the hinterland is significant. तो अब ये जो काफ़ी सारे लोग जो कि शहरों में नौकरी कर रहे थे ये अपने ग्रामीण क्षेत्रों में चले गए वापस, तो ग्रामीण क्षेत्रों की जो अर्थव्यवस्था है उसमें जो है सुधार हमें देखने को मिला है, ज़बरदस्त सुधार। ए स्ट्रॉन्ग, अब भाई ये कुछ तो काम करेंगे ना, अब शहरों में तो जॉब कर नहीं रहे तो अपने गांव में चले गए, तो गांव में जाके जो कुछ काम कर रहे हैं तो उससे जो गांव ग्रामीण अर्थव्यवस्था में जो सुधार देखने को मिला है वह ज़बरदस्त देखने को मिला है ना। A strong uptick in economic activity, कि भाई देश के जो आंतरिक इलाके हैं उनमें जो आर्थिक गतिविधियां हैं उनमें जो हमें सुधार देखने को मिला है वह काफ़ी महत्वपूर्ण है, is significant. Still फिर भी मच will depend, काफ़ी कुछ इस बात पर निर्भर करेगा, डिपेंड के साथ में ऑन प्रीपोजिशन आता है। Still much will depend on the monsoon, लेकिन फिर भी काफ़ी कुछ मानसून पर निर्भर करेगा। स्टेइंग इट्स कोर्स, कोर्स का मतलब है मार्ग, स्टे का मतलब है बने रहना, कि भाई जो मानसून है इसका मार्ग कैसा बना रहता है इस बात पर काफ़ी कुछ निर्भर करेगा। कि भाई मानसून की शुरुआत तो अच्छी हुई है लेकिन आगे आने वाले समय में मानसून कैसा बना रहता है इस बात पर काफ़ी कुछ डिपेंड करेगा। Also there is a danger danger साथ ही साथ इस बात का भी खतरा है टू the farm sector, कि भाई एक खतरा भी है, ये जो हमारे कृषि क्षेत्र है इसको जो है खतरा भी है। क्या खतरा है? स्पेशली इन वेस्टर्न, खास करके पश्चिमी, मध्य और जो उत्तरी भारत है उस क्षेत्र में क्या खतरा बना हुआ है इस साल? फ्रॉम लोकस्ट, लोकस्ट का मतलब होता है टिड्डी, ये जो टिड्डी होती है ना, लोकस्ट स्वार्म का मतलब होता है झुंड, कि इस साल हमें क्या देखने को मिल रहा है कि टिड्डियों ने आक्रमण कर दिया है, टिड्डियों का हमला कर दिया है। और ये जो टिड्डी हमला करती है ना, तो एक बहुत बड़े क्षेत्र में हमला करती हैं और फसलों को बर्बाद करके रख देती हैं। तो ये जो टिड्डियों का दल है, इसका खतरा भारत के पश्चिमी, मध्यवर्ती क्षेत्र और उत्तरी क्षेत्रों में बना हुआ है कि इस बात की आशंका है कि ये टिड्डी जो है ना पूरी फसल को बर्बाद कर सकती हैं। तो ये संकट जो है भारत के सामने, ये बहुत ही बड़ा संकट है। The Food and Agriculture Organization had in its twenty in its June twenty seven update warned. तो ये जो हमारा फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन है, इसने क्या किया था, सत्ताईस जून को एक अपडेट जारी किया था, है ना। उसमें इसने चेतावनी दी थी that India would need, कि भारत को ज़रूरत होगी किस चीज़ की, to remain on high alert, कि भारत जो है बिल्कुल चौकन्ना रहे, है ना। रिमेन का मतलब है बने रहना, ऑन हाई अलर्ट का मतलब है बिल्कुल चौकन्ना बने रहना, बिल्कुल अलर्ट बने रहना। थ्रू जुलाई, जुलाई के मंथ में भारत को जो है बिल्कुल अलर्ट बने रहने की जरूरत होगी। For the possible arrival of swarms, for the possible का मतलब है कि संभव है, अराइवल ऑफ स्वार्म्स का मतलब है झुंड, फ्रॉम नॉर्थन अफ्रीका, कि भाई नॉर्थ अफ्रीका से ये जो टिड्डी दल है इनका पूरा की पूरा झुंड जुलाई के महीने में आ सकता है और भारत की फसल को जो है तबाह कर सकता है। तो इस संबंध में फूड एंड एग्रीकल्चर ने एक चेतावनी जारी की थी कि भारत को जो है अलर्ट रहने की ज़रूरत है। The latest P M I data, the latest P M I data, तो ये क्या दिखाते हैं, the latest P M I data from researcher I H I H S Markit, P M I purchasing managers index, purchasing managers index, ये मतलब होता है इसका पी एम आई का। क्या होता है ये पी एम आई, ये क्या है, एक सूचक है, ये इंडेक्स है, ये संकेतक है, ये बिजनेस गतिविधियों का संकेतक है। ये जो पी एम आई है ना, कि भाई जो गति बिजनेस से संबंधित जो गतिविधियां होती हैं, व्यापार से संबंधित जो गतिविधियां होती हैं, उनके बारे में संकेत देता है ये पी एम आई है ना। P M I data from researcher I H S Markit. और अब ये I H S market क्या है, ये जो I H S market है ये क्या है, एक तरीके से आप कह सकते हो कि इसके ये जो I H S market है ना, ये भी एक तरीके से आपको कह सकते हो कि इंफॉर्मेशन उपलब्ध कराता है। ये जो I H S market है ना, ये I H S market information उपलब्ध कराता है, जानकारियाँ उपलब्ध कराता है, पूरे वैश्विक रूप से जो है जानकारी उपलब्ध कराता है। तो I H S market ने क्या किया कि जो कि एक रिसर्चर का काम करते हुए, from researcher I H S Markit, जो कि एक तरीके से वैश्विक रूप से सूचनाएं उपलब्ध कराता है, इसने क्या किया, अभी हाल ही में जो पी एम आई जो डेटा जारी किए हैं, है ना, यानी कि बिजनेस से संबंधित जो डेटा इसने जारी किए हैं, ऑल्सो पेंट्स, पेंट्स का मतलब क्या है, चित्रित करना, paints a less than promising outlook का मतलब है नज़ारा, फॉर मैन्युफैक्चरिंग, मैन्युफैक्चरिंग का मतलब है निर्माण क्षेत्र। I H S market ने पी एम आई डेटा के माध्यम से जो बातें कही हैं वे बातें निर्माण क्षेत्र के बारे में अच्छा चित्र प्रस्तुत नहीं करती हैं। यानी कि I H S market ने निर्माण क्षेत्र के बारे में कुछ अच्छी बातें नहीं कही हैं। उसका कहना है कि भाई निर्माण क्षेत्र में जो है ना कुछ ज़्यादा अच्छा परिवर्तन हमें देखने को नहीं मिलेगा। Manufacturing which contracted again in June. अब मैन्युफैक्चरिंग जो निर्माण क्षेत्र है ना हमारा, इसमें हमें कमी देखने को मिली, इसमें हमें संकुचन देखने को मिला अगेन दोबारा इन जून, जून मंथ में एक बार फिर से। अल्बर्ट का मतलब यद्यपि, तथापि, एट ए सॉफ्टर पेस, हालांकि हालांकि एक तरीके से संकुचन देखने को मिला, लेकिन संकुचन की रफ्तार जो है इतनी ज़्यादा नहीं है। एक तो होता है कि संकुचन लगातार बड़ी तेज़ी से जो है गिरावट देखने को मिल रही है, तो नहीं, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में गिरावट हमें देखने को मिली, लेकिन उसकी जो रफ्तार है, पेस का मतलब होता है रफ्तार, है ना, सॉफ्टर पेस का मतलब है धीमी रफ्तार। हालांकि मैन्युफैक्चरिंग जो सेक्टर है उसमें गिरावट तो हमें देखने को मिली, which contracted again in June, again दोबारा से जून मंथ में मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में हमें गिरावट देखने को मिली। ऑलवेट तथापि, यद्यपि, हालांकि ये जो गिरावट थी धीमी रफ्तार से हमें देखने को मिली है ना। ये यहाँ तक एडिटोरियल बात करता है। आगे देखते हैं। The June survey showed, कि जून मंथ का जो सर्वे है उसने क्या दिखाया, उसने क्या प्रदर्शित किया, sharp reductions in output. Output का मतलब है उत्पादन, कि भाई जून के सर्वे की अगर हम बात करें तो जबरदस्त जबरदस्त रिडक्शन मतलब कमी, कि जो भी उत्पादन है उसमें शार्प का मतलब है बहुत ही तीखी, बहुत ही ज़बरदस्त रूप से जो है हमें कमी देखने को मिली है उत्पादन में। और किस चीज़ किस चीज़ में कमी देखने को मिली है, न्यू ऑर्डर्स एंड एम्प्लॉयमेंट, कि भाई रोजगार से संबंधित जो क्षेत्र है, उत्पादन से संबंधित जो भी क्षेत्र है, इन सब चीज़ों में हमें जो है ज़बरदस्त कमी जून में जो है देखने को मिली है। पॉलिसी मेकर्स, कि भाई जो भी नीति निर्माता हैं भारत में, जो भी नीति निर्माता हैं, must not only contain, contain का मतलब है नियंत्रित करना, कोविड नाइन्टीन टीयर अवे। अब इस शब्द को देखना है यहाँ पे, ये जो टीयर अवे शब्द है ना, क्या मतलब होता है इस टीयर अवे का? टीयर अवे क्या है कि किसी एक ऐसे बच्चे के लिए कहा जाता है जिसका व्यवहार अनकंट्रोल्ड होता है, एक ऐसा बच्चा जिसका कि अनियंत्रित व्यवहार परेशानियां पैदा करता है, उस बच्चे के लिए हम प्रयोग करते हैं टीयर अवे शब्द का। अब यहाँ पर ये जो कोविड नाइन्टीन है ना, अब यहाँ पर एक तरीके से आप प्रतीकात्मक रूप में कहा कह रहा है एडिटोरियल ना, प्रतीकात्मक रूप में, संकेत के रूप में जब हम बात करते हैं ना, एक तरीके से प्रतीकात्मक रूप में जब हम बात करते हैं, तो ये जो कोविड नाइन्टीन है ना, कोविड नाइन्टीन भी आप एक तरीके से उस बच्चे की तरह समझो कोविड नाइन्टीन को, जिसके कि अनकंट्रोल्ड बिहेवियर ने काफ़ी सारी परेशानियां पैदा की हैं, ये एडिटोरियल कहना चाह रहा है, है ना। टीयर अवे स्प्रेड का मतलब होता है फैलाव। Policy makers must not only contain Covid nineteen steer away spread, कि जो नीति निर्माता हैं उनको न केवल कोविड नाइन्टीन के फैलाव को रोकना चाहिए, उसे नियंत्रित करना चाहिए, बट ऑल्सो साथ ही साथ और क्या करना चाहिए पॉलिसी मेकर्स को, साइमल्टेनियसली, है ना। साइमल्टेनियसली का मतलब है जब दो कामों को आप एक साथ अंजाम देते हो, simultaneously keep economic momentum, momentum का मतलब है रफ्तार, फ्रॉम स्लाइडिंग फर्दर, कि यह जो हमारी आर्थिक गति है, ये जो हमारी आर्थिक चाल है, और ज़्यादा इसमें जो है कमी ना आ जाए। फर्दर का मतलब है कि भाई और ज़्यादा है ना, स्लाइडिंग का मतलब है कि और कमी ना आ जाए इसमें, फ्रॉम स्लाइडिंग फर्दर, कि भाई आर्थिक जो हमारा उत्पादन है, हमारी जो आर्थिक चाल है, उसमें लगातार हमें कमी देखने को मिल रही है। तो इसकी जो गिरावट जो देखने को मिल रही है ना, इसमें इसमें जो, जो आर्थिक गतिविधियों में जो गिरावट है वह गिरावट और ज़्यादा ना बढ़ जाए, इस बात का ध्यान हमारे पॉलिसी मेकर्स को रखना होगा। तो दो बातों का ध्यान रखना होगा, किन किन बातों का, एक तो कोविड नाइन्टीन के फैलाव को कंट्रोल करना होगा, और दूसरी बात क्या करनी होगी कि जो हमारा आर्थिक उत्पादन है जो कि लगातार गिरता जा रहा है, यह और ज़्यादा ना गिरे, इस बात को भी हमें ध्यानपूर्वक देखना होगा। तो ये था हमारा आज का एडिटोरियल, है ना। बस इस एडिटोरियल में यही कि विभिन्न आंकड़ों के द्वारा जो है हमें ये बताया गया कि भाई जो हमारे आठ मूल जो एक तरीके से इंडस्ट्रीज़ है ना, उनमें जो है लगातार हमें गिरावट देखने को मिली है। तो कितनी कितनी गिरावट देखने को मिली है उसका एक तुलनात्मक चित्र इस एडिटोरियल में खींचा गया है। इसके साथ ही साथ एडिटोरियल ने एक उम्मीद की किरण भी जताई है कि क्या उम्मीद की किरण है कि जो हमारी फर्टिलाइजर इंडस्ट्री है ना, उसमें थोड़ा सा हमें उछाल देखने को मिला है। इसके अलावा मानसून जो है उसके काफ़ी अच्छे संकेत नज़र आ रहे हैं, तो ऐसा लगता है कि एक तरीके से फसल अच्छी रहेगी, फसल अच्छी रहेगी। तो ये जो लिखा हुआ है ना, early green shoots of economic revival, early green shoots of economic revival है ना, तो इसका मतलब है कि भाई एक तरीके से हमारी जो अर्थव्यवस्था है ना वो पटरी पर लौट सकती है। कृषि क्षेत्र के माध्यम से हमारी अर्थव्यवस्था जो है वह पटरी पर लौट सकती है। लेकिन फिर एडिटोरियल हमें एक तरीके से चेतावनी देता है कि भाई ये जो टिड्डी दल है ना, इनका खतरा बना हुआ है, तो इससे सचेत रहने की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है। इसके खिलाफ जो कुछ भी हम कर सकते हैं ना टिड्डी दल को रोकने के लिए, उसके जो है एहतियात बरते जाने चाहिए, वरना ये टिड्डी दल जो है पूरे की पूरे फसल को जो है बर्बाद कर सकता है। और फाइनली एडिटोरियल कंक्लूजन में हमें बताता है कि भाई जो भी हमारे पॉलिसी मेकर्स हैं उनको इस बात की ज़रूरत है कि न केवल कोविड नाइन्टीन के फैलाव को रोकने के लिए प्रयास करें, बल्कि साथ ही साथ हमारी जो आर्थिक चाल है जो कि लगातार गिरती जा रही है, इस आर्थिक चाल को भी संभालने की कोशिश करें।